गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे worksheet नंबर नाइन और ये जो आपकी worksheet नंबर नाइन आई है ये है आपके चैप्टर एग्रीकल्चर से। और जो आपका एक चैप्टर एग्रीकल्चर है वो आप जानते ही हैं कि आपके फर्स्ट टर्म में आ रहा है और ये जो है टर्म वन में आ रहा है और इससे हमारे क्या आएंगे, एमसीक्यूज़ आएंगे। एमसीक्यूज़ या केस बेस्ड क्वेश्चंस, ठीक है। तो हमें उस हिसाब से इसकी तैयारी करनी है। एक एक चीज़ हमें अच्छे से पता होनी चाहिए एग्रीकल्चर के बारे में। तो आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि एग्रीकल्चर में हम क्या पढ़ रहे हैं। पहले तो हम बेसिकली पढ़ रहे हैं कि इंडिया जो है एक एग्रीकल्चरली इंपॉर्टेंट कंट्री है। क्यों इम्पॉर्टेंट कंट्री है? क्योंकि अभी भी जो है इसकी मोर देन हाफ पॉपुलेशन जो है एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ में एंगेज्ड है। तो ये आपको आ जाता है क्वेश्चन कि इंडिया की पॉपुलेशन अभी भी कौन सी एक्टिविटीज़ में एंगेज्ड है, तो वो है एग्रीकल्चर। तो एग्रीकल्चर एक ऐसी एक्टिविटी है जिसमें इंडिया की मोस्टली पॉपुलेशन जो है बेस्ड करती है। अब किस टाइप की एग्री एक्टिविटी है एग्रीकल्चर, तो हमें पता है तीन टाइप की एक्टिविटीज़ होती हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी। और जो भी नेचर से रिलेटेड एक्टिविटी होती है वो होती है प्राइमरी एक्टिविटी। तो जो एग्रीकल्चर है वो क्या एक्टिविटी है, प्राइमरी एक्टिविटी है। इसमें हम क्या करते हैं, फूड को प्रोड्यूस करते हैं, which produces most of the food that we consume. Beside food grains it also produces raw material for various industries. तो अभी जब हम इस चैप्टर में थोड़ा आगे बढ़ेंगे तो हम देखेंगे relationship between industries and agriculture, या एग्रीकल्चर और इंडस्ट्रीज़ कैसे एक दोनों के लिए ज़रूरी है। तो एक पॉइंट आप यहाँ से ही देख सकते हैं कि जो रॉ मटेरियल है इंडस्ट्रीज़ के लिए वो हमें कहाँ से मिलता है, वो हमें मिलता है एग्रीकल्चर से। Moreover, some agriculture products like tea, coffee, spices etcetera are also exported. तो ट्रेड किया जाता है, बाहर के देशों में भेजा जाता है, जिससे कि कंट्री को क्या मिलता है, प्रॉफिट मिलता है। ठीक है, इंडिया है, बहुत सारी चीज़ें जो हैं बाहर की कंट्री में एक्सपोर्ट करती हैं, बेचती है और उससे जो है वो प्रॉफिट अर्न करती है। अब आती हैं हमारे डिफरेंट टाइप्स ऑफ फार्मिंग। तो यहाँ पे सबसे पहले हम देखेंगे प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग क्या होती है, सेकंड हम देखेंगे इंटेंसिव सबसिस्टेंस फार्मिंग क्या होती है, थर्ड देखेंगे कमर्शियल फार्मिंग क्या होती है और फोर्थ देखेंगे प्लांटेशन क्या होता है। ठीक है, अब देखिए सबसे पहले प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग। प्रिमिटिव मतलब पुराना, ओल्ड, ठीक है। सबसिस्टेंस मतलब जो हमें सर्वाइवल के लिए चाहिए, सर्वाइवल के लिए मतलब जीने के लिए। तो ये बेसिकली उस समय की फार्मिंग होती थी जब हमारे टूल्स ज़्यादा डेवलप नहीं थे और जो फार्मर्स थे, जो किसान थे, वो अपने ही परिवार के लिए खेती किया करते थे। मतलब उनका पर्पस जो है वो क्रॉप्स को बेचना नहीं होता था, वो क्रॉप्स को क्या करते थे, उन क्रॉप्स को वो अपने ही खुद के कंजम्पशन के लिए जो है वो यूज़ किया करते थे। ठीक है, for self, for self and family. तो ये बेसिक पर्पस होता था किसका, प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग का। चलिए पढ़ लेते हैं इसमें क्या कह रहा है। This type of farming is still practised in few pockets of India. बहुत ही कम जगहों में अब ये प्रैक्टिस किया जाता है। ये कहाँ किया जाता था? Small patches of land with the help of primitive tools. और वो टूल्स कौन से होते थे? दाव एंड डिगिंग स्टिक्स। ठीक है, तो ये जो ज़्यादा कोई इम्पोर्टेंट टूल्स नहीं होते थे, उनको कोई भी लकड़ी या पत्थर के जो औजार मिल जाते थे उसी से वो ये फार्मिंग किया करते थे। और इसमें कौन-कौन इन्वॉल्व होता था? उनकी खुद की ही फैमिली होती थी। This type of farming depends upon monsoon. ठीक है, तो ये इरिगेशन की कोई फैसिलिटी यूज़ नहीं करते थे, जो उनको फैसिलिटीज़ ऑलरेडी मिल जाती थी उन्हीं का यूज़ करके जो है वो फार्मिंग किया करते थे। Natural fertility of the soil, soil fertile है तो उनकी खेती अच्छी हो जाएगी, नहीं तो नहीं हो पाएगी। उसमें वो कोई केमिकल्स या कोई फर्टिलाइज़र्स ऐड नहीं करते थे। Suitability of other environmental condition to the crops grown. तो जैसे कि क्लाइमेट के हमें पता है राइस को ज़्यादा वाटर चाहिए, किसको कितनी रेनफॉल चाहिए, कैसा टेम्परेचर चाहिए, वो डिपेंड करता था कि वो खुद ही नेचर को ऑब्जर्व करते थे और उस हिसाब से वो क्रॉप्स को ग्रो किया करते थे। It is a slash and burn agriculture. देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है स्लैश एंड बर्न, इसको अच्छे से याद रखिएगा क्योंकि इसमें कई बार वन मार्क क्वेश्चन आ जाता है। What is slash and burn agriculture? इसमें जो फार्मर्स होते थे वो एक एरिया को यूज़ करते थे, क्लियर करते थे, उसमें इरिगेशन एग्रीकल्चर करते थे, फिर उसके बाद वो उसको छोड़ देते थे और फिर जो है नेक्स्ट एरिया को वो यूज़ करते थे। तो बर्न कर दिया जाता था ताकि कुछ समय बाद जो है वो अपनी फर्टिलिटी को अगेन जो है रीगेन कर ले। Farmers clear a patch of land and produce cereals and other food crops to sustain their family. When the soil fertility decreases, the farmer shifts and clear a fresh patch of land for the cultivation. तो जब फर्टिलिटी सॉइल की कम हो जाती थी उस एरिया को त्याग देते थे और दूसरे एरिया पे शिफ्ट हो जाते थे और वहाँ पर कल्टीवेशन को प्रैक्टिस किया जाता था। ठीक है, आई थिंक प्रिमिटिव आपको समझ आ गई है। ओल्ड मेथड था जिसमें कोई भी टूल्स जो आपको ईजिली अवेलेबल थे उस टाइम पे उनका यूज़ किया जाता था, मॉडर्न टूल्स नहीं थे, ओल्ड टेक्निक्स थी, ओल्ड टूल्स थे।
ओल्ड मशीनरी मशीनरी तो थी नहीं रादर और आप देखेंगे कि जो उस समय का कोई केमिकल्स नहीं ऐड होता था, कोई पेस्टिसाइड्स नहीं या कोई फर्टिलाइज़र्स ऐड नहीं होते थे, सॉइल के ऊपर डिपेंड करता था। वाटर भी इरिगेशन के लिए कुछ ही मानसून पर डिपेंड किया जाता था, एडिशनल कोई ट्यूबवेल्स वेल्स कुछ नहीं बनाए जाते थे। तो सिंपल प्रिमिटिव पुरानी टेक्निक से इसको किया जाता था और अभी भी बहुत कम जगहों पर इसको प्रैक्टिस किया जाता है। अब हम सेकंड नंबर पर आते हैं। हमारी सेकंड है इंटेंसिव सबसिस्टेंस फार्मिंग ये और कमर्शियल फार्मिंग, इसमें बहुत ज़्यादा बार डिफरेंसेस पूछ लिए जाते हैं। अब इंटेंसिव सबसिस्टेंस फार्मिंग ये है बेटा, इसमें आपको याद रखना है किसका एग्जाम्पल, इंडिया का। ठीक है, इंडिया में क्या है, एक स्मॉल पीस ऑफ लैंड है, पर जो बर्डन है उस लैंड के ऊपर वो बहुत ज़्यादा है। तो ये प्रेशर जो है ना लैंड के ऊपर वो बहुत ज़्यादा है। एक छोटे से टुकड़े की ज़मीन से बहुत लोगों का पेट हमें भरना है और हमारे देश में लेबर ज़्यादा है तो लेबर इंटेंसिव टेक्निक्स यूज़ होती हैं। मीन्स हम ज़्यादा से ज़्यादा लेबर्स को यूज़ करते हैं, मशीनरीज़ को हम कम यूज़ करते हैं। ठीक है, तो this type of farming is practised in the area where there is high pressure on land due to population. It is a labor intensive farming where doses of biochemical inputs and irrigations are used for obtaining higher production. अब यहाँ पे हमें उस छोटे से ज़मीन से प्रोडक्शन ज़्यादा चाहिए तो हम क्या करेंगे, हम उसमें फर्टिलाइज़र्स ऐड करेंगे, हम बेटर इरिगेशन फैसिलिटीज़ यूज़ करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि हमें क्या चाहिए, हायर प्रोडक्शन चाहिए। ठीक है, पर यहाँ पे लेबर्स भी हम बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, क्योंकि इंडिया में जैसे आप अगर सोचो तो बहुत लेबर है, तो ईज़िली जो है लो कॉस्ट पे लेबर्स जो हैं काम कर देते हैं। नेक्स्ट आता है आपका कमर्शियल फार्मिंग। कमर्शियल फार्मिंग जो है इसका जो मेन करेक्टरिस्टिक है वो ये है कि इसमें सारे मॉडर्न इनपुट्स मतलब मॉडर्न टेक्नोलॉजी, मॉडर्न टूल्स का यूज़ किया जाता है। जैसे कि हम हाई यील्डिंग वेराइटी सीड्स, या आपने ग्रीन रेवोल्यूशन के बारे में क्लास नाइन में पढ़ा होगा तो आपको पता होगा H Y V seeds, chemical fertilizers, insecticides, pesticides in order to obtain higher productivity. तो ज़्यादा प्रोडक्शन के लिए हम किन किन चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, इन तीन चार चीज़ों को ध्यान में रखिए। एच वाई वी सीड्स का, केमिकल फर्टिलाइज़र्स का, इंसेक्टिसाइड्स का, पेस्टिसाइड्स का, इन सबको यूज़ करते हैं ताकि हमारी जो प्रोडक्शन है, प्रोडक्टिविटी है वो कैसी हो सके, वो ज़्यादा हो सके। The degree of commercialization of agriculture varies from region to region. अब क्या है बेटा, कुछ जगहों पर कोई क्रॉप जो है वो कमर्शियल है और कोई क्रॉप जो है वही सेम क्रॉप जो है वो उनके लिए बेसिक भी है, सबसिस्टेंस क्रॉप भी है। अब जैसे कि अगर हम राइस का एग्जांपल लें तो राइस जो है पंजाब हरियाणा में इतना नहीं खाया जाता, वहाँ पे वीट खाया जाता है। तो वो राइस का प्रोडक्शन किस लिए करते हैं? अपने सबसिस्टेंस के लिए नहीं करते, सेल्फ के लिए नहीं करते, वो अपने खुद के कंजप्शन के लिए नहीं करते, वो किसके लिए करते? कमर्शियल के लिए करते। कमर्शियल का क्या मतलब है? कमर्शियल मीन्स फॉर सेलिंग, ठीक है, ये ध्यान रखना। कमर्शियल का क्या मतलब है? फॉर सेलिंग। तो वो बेचने के लिए जो है, कमर्शियल का मतलब होता है बेचने के लिए। तो जो वो राइस की प्रोडक्शन करते हैं पंजाब और हरियाणा में, वो कमर्शियल पर्पस के लिए करते हैं। वहीं अगर हम देखें उड़ीसा, तो उड़ीसा में खाया जाता है चावल बहुत ज़्यादा, इसलिए वहाँ पर जो ये चावल है वो क्या है? वो सबसिस्टेंस क्रॉप है। Subsistence means for survival, for self, for your family. Commercial means for selling, for trading, for earning profit. तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है आपका प्लांटेशन। प्लांटेशन क्या होता है बेटा? इसमें आपको ध्यान रखना है एक बहुत बड़ा सा एरिया जिसमें एक ही क्रॉप को बहुत बड़े एरिया पे लगा दिया जाता है। अब यहाँ पे हमें दोनों चीज़ें चाहिए, यहाँ पे हमें मशीनरी भी चाहिए, यहाँ पे हमें लेबर्स भी चाहिए। तो यहाँ पे दोनों चीज़ों की ज़रूरत है। लेबर भी ऐसा जो स्किलफुल हो, जैसे कि चाय के बागान, टी प्लांटेशन एरियाज़, या कॉफ़ी, रबर, ये शुगर केन। यहाँ पे क्या आपको स्पेसिफिक स्किल्स चाहिए होती हैं, बहुत डिफ़िकल्ट काम होती है। Plantation is also type of commercial farming. Commercial इसलिए क्योंकि इसको भी हम कमर्शियल से अभी मैंने आपको बताया सेल के लिए इस्तेमाल करते हैं, ट्रेडिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं, इससे हम क्या अर्न करते हैं, प्रॉफिट इस्तेमाल करते हैं earn. In this type of farming a single crop is grown on the large area. ठीक है, एक ही क्रॉप को जो है पूरे बड़े एरिया में ग्रो किया जाता है। Cover large tracts of land using chemical intensive inputs. यहाँ पे हम क्या यूज़ करते हैं, बहुत ज़्यादा मशीनरी। कैपिटल इंटेंसिव इनपुट्स का मतलब है lot of machinery is used. यहाँ पे बहुत अच्छी खासी मशीनरी का इस्तेमाल किया जाता है with the help of migrant labours. अब जैसे कि अगर हमें कहीं भी प्लांटेशन करनी है, कर्नाटका में हमें कॉफ़ी ग्रो करनी है या आसाम में टी ग्रो करनी है, तो सिर्फ उस एरिया के नहीं, उनके आसपास के एरिया के, जैसे कि बहुत सारे लोग माइग्रेंट लेबर्स होते हैं जो अपनी स्टेट छोड़ के, जैसे दिल्ली, पंजाब, हरियाणा में बहुत ज़्यादा यूपी, बिहार के लोग भी जाके एज अ लेबरर या वर्क काम करते हैं, इसी पर उनको माइग्रेंट लेबरर्स कहते हैं। All the produce is used as raw material in respective industries in India. अब क्या है यहाँ पर जितना भी उनका रॉ मटेरियल होता है, जैसे टी लीव्स हैं, ठीक है, तो टी लीव्स को जो है इंडस्ट्रीज़ में दे दिया जाता है, फिर वो उसकी प्रोसेसिंग करके उसको प्रॉपर टीज़ में कन्वर्ट करती है, जो आप अपने घर में चाय बनाने के लिए इस्तेमाल करते हो। तो इस तरीके से जो है प्लांटेशन वर्क करता है। तो जो बेसिकली एग्रीकल्चर है, एक बारी हम उसको सम अप कर लें तो एग्रीकल्चर हमारी कंट्री में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि इससे हम मोस्ट ऑफ द पॉपुलेशन हमारी डिपेंड करती है। इंडस्ट्रीज़ के लिए भी जो है ये रॉ मटेरियल प्रोवाइड करता है। इसके बाद क्या देखा था हमने, डिफरेंट टाइप्स ऑफ फार्मिंग देखी थी। इसमें सबसे पहले हमने प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग देखी, जो कि सिर्फ अपने परिवार के लिए पुराने टूल्स, पुराने इक्विपमेंट्स का यूज़ करके हैं। इंटेंसिव सबसिस्टेंस सेल्फ के लिए और फैमिली के लिए, ठीक है। और लैंड जो है वो बहुत स्मॉल है और इस वजह से जो है हमें ज़्यादा से ज़्यादा फर्टिलाइज़र्स का यूज़ करना है। Commercial means for sale purpose के लिए, ट्रेड पर्पस के लिए, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लांटेशन जो एक ही क्रॉप को बहुत लार्ज एरिया में यूज़ किया जाता है और बहुत ज़्यादा मशीनरी का इसमें उपयोग किया जाता है। ये I think ये आपको समझ आ गया होगा बेटा, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये आपके पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इम्पॉर्टेंट है। अब इसके बाद यहाँ पे दिया जाता है if you were a farmer then which type of farming you would like to do and why. तो ये आपकी चॉइस होगी कि आप कौन सा करना चाहते हैं, आप अपनी फैमिली या सबसिस्टेंस फार्मिंग करना चाहते हैं या फिर आप कमर्शियल फार्मिंग करके पैसे अर्न करना चाहते हैं, प्लांटेशन करके एक ही टाइप की क्रॉप को यूज़ करके करना चाहते हैं, तो it is your own choice, ठीक है। तो ये आप अपनी चॉइस के हिसाब से जो है आप इसको फिल कर सकते हैं। नेक्स्ट है write a short note on intensive subsistence farming. तो इसमें आप क्या कहेंगे कि स्मॉल लैंड है, ठीक है, स्मॉल लैंड है। इसके मैं बस आपको इंपॉर्टेंट फीचर्स बना रही हूँ, सेंटेंस में आप अपना खुद बताइए। इसमें प्रेशर बहुत ज़्यादा है, pressure on land is high, ठीक है। उसके बाद जो है अब हमें क्या चाहिए, प्रोडक्शन ज़्यादा चाहिए, वी वांट लार्ज प्रोडक्शन। तो हम क्या करेंगे, क्या यूज़ करेंगे हम, हम यूज़ करेंगे फर्टिलाइज़र्स, केमिकल्स, हम ये सब चीज़ें जो हैं यूज़ करेंगे ताकि हमारे जो है अच्छी प्रोडक्शन हो सके, ठीक है। अब है डिफ्रेंशिएशन। अभी डिफ्रेंशिएशन में मैंने आपको बताया था, डिफरेंस में आप क्या लिख सकते हैं, कमर्शियल में क्या है, लॉट ऑफ मशीनरी यूज़, ठीक है, मशीनरी यहाँ पे ज़्यादा यूज़ होती है। यहाँ पे क्या यूज़ होता है इंटेंसिव में, ज़्यादा लेबर ही होते हैं, मोर लेबर, ठीक है, वहाँ पे मोर मशीनरी, यहाँ मोर लेबर। यहाँ पे क्या है, अ, इसमें हमारा जो मेन पर्पस है वो क्या है, अर्निंग प्रॉफिट, क्योंकि हम सेल करके जो है चीज़ों को बाय सेलिंग, ठीक है। और यहाँ पे क्योंकि सबसिस्टेंस है तो ये किसके लिए ग्रो की जा रही है, अपने सेल्फ प्लस फैमिली, और अगर थोड़ा बहुत बच जाता है तो उसको हम, उसको लिटिल जो है उसको हम ट्रेड भी कर सकते हैं, पर बेसिकली जो है वो फैमिली और सेल्फ के लिए उसको हम प्रोड्यूस कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद आप एग्जाम्पल दे सकते हो। एग्जाम्पल में सेम जैसे उसमें दिया था कि जो राइस है वो हरियाणा और पंजाब में क्या है, पंजाब एंड हरियाणा में वो कमर्शियल क्रॉप है क्योंकि उसको सेल करके पैसे कमाने हैं। और जो उड़ीसा है वहाँ पर क्या है, वो इंटेंसिव क्रॉप है क्योंकि वहाँ पर जो है उसको यूज़ करते हैं फॉर ईटिंग, तो वो खुद की सेल्फ कंजम्पशन के लिए है, ठीक है। I hope ये आपको worksheet समझ आई हो। आज की worksheet थोड़ी सी बड़ी है और थोड़ी सी मीनिंगफुल ज़्यादा है आप पुरानी worksheet से, और ये अब आपका बेसिकली चैप्टर वाइज आपकी स्टडीज़ प्रॉपरली शुरू हो गई हैं, तो ध्यान दीजिए, जो डाउट है वो आप पूछिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।